दोस्तों नमस्कार शश्यकाल आदाब श्वागत एक बार फिर से आप सभी का मैं हूँ अपर दोस्त डॉक्टर विशीग दोस्तों एक सवाल बहुत से बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर जो बच्चे मिलब इनकी फैमली गरीब है किसी के पापा फॉर्मर है किसी के पापा हर डौT को क्लियर करऊंगा क्योंकि बहुत सारी भ्रांतिया हैं समाज में जब भी आप बात करते haz 관리 होता है इंग्लिस बीडे मोना कंपसरी है ऐसे बहुत से बातें आपने सुनी होंगी लेकिन जो सच्चाई है वो इन सबसे अलग है क्या सच्चाई बबापको बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि आप कैसे घर पे रहके एक गरीब बच्चा एक फॉर्मर का बच्चा एक चाय वाले का बच्चा डॉक्टर बन सकता है निट एक्जां केड़्ा कर सकता लुए अब एक बहुत सिंपल सुनी निट इग्जांगे कर लिया है यह वह अपर निट exam दे सकता है even अगर आप गरीब हैं तो आपने गरीबी को पास से देखा है तो आप किसी चीज से भागोगे नहीं आपको मेहनत करना आता है क्योंकि जैसे एक गरीब सर्वाइब करता है वैसे कभी एक अमीर का बच्चा सर्वाइब नहीं कर पाएगा आपके लिए आप जो है कैंडल लाइट में भी आप पढ़ सकते हो ठीक है तो अब आप कभी समत सूचिएगा कि आप नहीं कर सकते हो अक्सर आप देखा जो भी लोग बड़े हुए ना जो भी आज सफल है ना सबने जो है रोनाल्डो हो चाहे मेसी हो या जो कोई भी आपने देखा जो आपके आइडियल होंगे सब के जियोद में गरीबी थी और सब अबने उससे फाइट करकर जो है ना आज वो सफल हुए है क्या करना देता हूं आपको नॉर्मल एंसे आटी के बुक्स अरेंज करता होगी अगर नहीं है तो आप फर्स्ट यर्वाइज ले लिजी ठीक है या अगर आप चाहे तो आप सेकेंड हैंड बुक अरेंज करने मार्केट में आपको मिल जाती है हाफ प्राइस पर बोले लिजे एक अरफ कॉपी लिजे और मोबाइल आप सभी चलाते हैं डाटा आप से भी के पास होता है आप उस डाटा को यूज करना सीखें बहुत सारे ऑनलाइन एप हैं जो मलब आपको स्कूल के टीचर आप उससे मिलीजे यूटूब पर बहुत सारे टीचर्स आपको फ्री क्लास देते हैं कंप्ली श्लूशन देते हैं एक प्रीजों को अरेंज करो और फ्री से पढ़ना सीखो यार सिर्फ यह ने कि आपको सब्क्रिप्शन लेकर ही आप पढ़ सकते हैं आप टीचर तो वही है जो पढ़ा रहा है यहां वही पढ़ा रहा है वहां तो आप दिमाग से निकाल लिए कि पैसे वाले बच्चे सेलेक् करना आना चाहिए वो टॉपिक को पढ़ें समझें सेलेक्शन वही देगा चो पढ़ेगा चाहाँ वह गरीब हो या अमीर हो तो इस खयाल को यहां से निकाल दे और MBBS की फीस भी बहुत कम है अगर आप गवर्मेंट कॉलेज से MBBS करते हैं तो फीस की भी चिंता को छोड़ि जिस दिन आपका MBBS रेमिशन हुआ उस दिन से आपकी अच्छे दिन आ जाएगी तो मिहनत करें ताकि आपको MBBS मिले और आपके पापा आज वो हार्डवर कर रहे हैं उनको कल से कून देना है तो आपको आज से मिहनत करनी पड़ी इस वीडियो में ता ही आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद थैंक यू सो मच जहिंद